हिन्दी फ़िल्म जगत की ये पुराने दशक की खूबसूरत अभिनेत्रियाँ जिनका गहरा रिश्ता है राजनीति से, फ़िल्मों में काम करने के बाद आजमाया राजनीतिक कैरियर, कोई बनी मंत्री तो कोई एमएलए। तो चलिए जानते हैं उन पुराने दशक की खूबसूरत अभिनेत्रियों के बारे में। नंबर छह, हेमा मालिनी। बॉलीवुड की ड्रीम गर्ल हेमा मालिनी 80 के दशक की सबसे चर्चित अदाकारा हैं। उन्होंने करीब 100 से अधिक फ़िल्मों में काम किया है। वह एक्ट्रेस होने के साथ साथ डांसर, राइटर, डायरेक्टर भी हैं। बॉलीवुड में अपने सफल एक्टिंग करियर के बाद हेमा मालिनी ने राजनीति में कदम रखा और हमेशा की तरह वह यहाँ भी सफल रहीं। साल 1999 में सबसे पहले हेमा मालिनी ने पंजाब के गुरदासपुर में लोकसभा चुनाव के लिए विनोद खन्ना के लिए प्रचार किया था। इसके बाद साल 2004 में हेमा मालिनी भाजपा में शामिल हो गई थी। इसके बाद साल 2010 हेमा मालिनी को भाजपा का महासचिव बनाया गया था और इसके बाद साल 2014 के लोकसभा चुनाव में हेमा मालिनी ने मथुरा से चुनाव लड़ा और विधायक जयंत चौधरी को हराया। नंबर पांच, उर्मिला मातोंडकर। बॉलीवुड की अन्य सफल हीरोइन उर्मिला मातोंडकर भी राजनीति में अपना हाथ आजमा चुकी हैं, लेकिन वह राजनीति में अपनी कुछ खास पहचान बनाने में नाकामयाब रही। बता दें कि उर्मिला मातोंडकर ने साल 2019 में कांग्रेस पार्टी ज्वाइन कर ली थी और लोकसभा का चुनाव लड़ा, लेकिन उर्मिला मातोंडकर का जादू नहीं चल पाया और वह हार गईं। इसके बाद इसी साल उर्मिला मातोंडकर ने पार्टी में आंतरिक खलल और साजिश का हवाला देते हुए पार्टी से इस्तीफा दे दिया था। इसके अगले साल शिवसेना में शामिल हो गई थी। शिवसेना को पार्टी का प्रतिनिधित्व करने के लिए राष्ट्रीय स्तर पर एक चेहरा और आवाज की जरूरत थी जो मराठी, हिंदी और अंग्रेजी भाषा से अच्छी तरह से वाकिफ हो और उर्मिला मातोंडकर इसके लिए एक अच्छा विकल्प थी। नंबर तीन, किरण खैर। किरण खैर बॉलीवुड की कई हिट फिल्मों में काम कर चुकी हैं। इसके अलावा वह पॉलिटिशियन भी हैं। किरण खैर का राजनीतिक करियर बेहद ही सफल रहा है। वह 2009 में भारतीय जनता पार्टी का हिस्सा बनी थी। इसके बाद साल 2011 में उन्होंने भारतीय जनता पार्टी की तरफ से नगर निगम चुनाव के लिए चंडीगढ़ के अलावा राज्यों में प्रचार किया है। उनका राजनीति के प्रति यह जज्बा देख भारतीय जनता पार्टी ने किरण खेर को साल 2014 के आम चुनाव में चंडीगढ़ से उम्मीदवार घोषित किया था। उन्होंने यह चुनाव लड़ा, भारी मतों से जीत भी हासिल की। नंबर दो, जया प्रदा। सत्तर अस्सी दशक के सबसे मशहूर एक्ट्रेस जया प्रदा ने बॉलीवुड इंडस्ट्री में खूब काम किया है। जया प्रदा ने अपने करियर के बुलंदियों पर फिल्म इंडस्ट्री छोड़ दी थी। वह एक एक्ट्रेस का किरदार छोड़ अब पॉलिटिशियन बनने की राह पर निकल पड़ी थी। साल उन्नीस सौ चौरानवे में जया प्रदा तेलुगु देशम पार्टी में शामिल हुई। बता दें कि जया प्रदा 2004 से 2014 तक रामपुर रह चुकी हैं। इसके अलावा उनका विवादों से भी गहरा नाता रहा है। राजनीति में कदम रखने के बाद उन्होंने 11 मई 2009 को जया प्रदा ने आरोप लगाया कि समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता आजम खान ने उनकी प्राइवेट फोटोज लीक की हैं। इसके बाद 2019 में भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुई। नंबर एक, जया बच्चन। बॉलीवुड की फेमस एक्ट्रेस जया बच्चन ने बॉलीवुड इंडस्ट्री को कई बेहतरीन फिल्में दी हैं। वह एक्ट्रेस के अलावा पॉलिटिशियन रह चुकी हैं। साल 2004 में जया बच्चन समाजवादी पार्टी शामिल हो गई थी और वह उत्तर प्रदेश को रिप्रेजेंट करके संसद की सदस्य हैं।